बच्चों नमस्कार, welcome to my YouTube channel technical Rakesh sir ITI। तो बच्चों आज हम बात करेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर कि हम आसानी से अपनी apprenticeship की जगह किसी कंपनी में कैसे Search कर सकते हैं। तो बच्चों यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही लाभदायक है, क्योंकि आप इस वीडियो को सीखने के बाद घर बैठे ही अपनी ट्रेड से रिलेटेड apprenticeship की सीट कहीं पर भी आसानी से Search कर सकते हैं, वो भी सिर्फ मिनटों में। आपको पता चल जाएगा कि किस किस कंपनी में आपकी ट्रेड की apprenticeship की रिक्वायरमेंट है। तो बच्चों सबसे पहले किसी भी बच्चे ने अगर अभी तक यह अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अपने channel technical Rakesh sir ITI को सब्सक्राइब कर लें, ताकि अगर प्लेसमेंट से रिलेटेड हमारे पास कोई भी न्यूज़ हो वह समय-समय पर आपके पास पहुंचती रहे। यह तभी पॉसिबल हो पाएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा होगा। तो बच्चों आइए अब हम अपने मेन टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हम अपने मोबाइल में गूगल पे जाएंगे, जैसे स्क्रीन पे दिखाया हुआ है। उसके बाद ये साइट खोलेंगे apprenticeship की, सबसे ऊपर लिखी हुई है, ध्यान से पढ़ लें। उसके बाद हम क्या करेंगे बच्चों, आपको ऑप्शन दिख रहा है apprenticeship अपॉर्चुनिटीज़ का, तो apprenticeship अपॉर्चुनिटीज़ पे जाएंगे। यहाँ पर डिटेल है, आप अपना कोर्स सेलेक्ट कर सकते हो। तो आपको मान लो इलेक्ट्रॉनिक के कोर्स की सीट्स देखनी है कि apprenticeship की सीट्स कहाँ कहाँ पर वैकेंट हैं। मैं यहाँ पर टाइप करूँगा इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक। तो बच्चों यहाँ पर मेरे पास बहुत ऑप्शन खुल गए हैं। मैं देखूँगा कि इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक कहाँ पर लिखा हुआ है, तो यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक को। तो बच्चों अभी मैं लोकेशन को सिलेक्ट नहीं करता, पहले देखता हूँ कि पूरे इंडिया में कहाँ कहाँ पर इसकी सीट्स अवेलेबल हैं। तो बच्चों यह सॉफ्टवेयर मुझे दिखा देगा कि मेरी apprenticeship की सीट्स कहाँ कहाँ पर अवेलेबल हैं। तो देखिए आपके सामने अभी स्क्रीन पर आ जाएगा। तो बच्चों प्रोसेसिंग में थोड़ा सा टाइम लग रहा है। तो ये बच्चों देखिए नीचे आ, हमारे पास दिख रहा है कि तेरह सौ तिरसठ अपॉर्चुनिटीज़, मतलब इतनी कंपनीज़ में हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की सीट्स हैं। अगर किसी एक कंपनी में तीन या चार सीट्स भी हों तो मल्टीप्लाई बाय तेरह सौ तिरसठ जो भी दिखा रखा है, मतलब हमें पता लग जाएगा कि हम कहाँ कहाँ पर अपनी apprenticeship के लिए apply कर सकते हैं। तो इससे क्या फ़ायदा है बच्चों, ये देखिए कितनी कंपनीज दिखा रखी है, हमें हर एक कंपनी में बार-बार रिज्यूम लेके नहीं जाना पड़ेगा। तो बच्चों चलो मैं अब लोकेशन वाइज इसको सिलेक्ट करके देखता हूँ। सबसे पहले मैं नियर बाय साहा लिख के देखता हूँ, इसमें क्या ये साहा की लोकेशन उठाता है या नहीं। वैसे ये है डिस्ट्रिक्ट की ही लोकेशन उठाता है, फिर भी देखिए इसने साहा की लोकेशन नहीं उठाई है। ये मैंने आपको समझाने के लिए लिखा था। तो बच्चों अब मैं इसमें अपने डिस्ट्रिक्ट का लिख के देखता हूँ अम्बाला। तो मैं टाइप करता हूँ अम्बाला।
तो यह अम्बाला को पक्का उठा लेगा और अम्बाला में जितनी भी कंपनीज़ में इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की सीट्स वैकेंट हैं apprenticeship के लिए, वह मुझे दिखाई देगी। तो देखिए बच्चों, ये थोड़ा प्रोसेसिंग में अभी मैंने यहाँ पर अम्बाला लिख दिया है, लेकिन मेरा कोर्स का कॉलम खाली रह गया है, तो मुझे ऊपर कोर्स में इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक लिखना पड़ेगा दोबारा। तो मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, तभी यह मेरे को अम्बाला की सीट्स दिखाएगा कि अम्बाला में कितनी सीट्स वैकेंट पड़ी हैं इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड की apprenticeship की। तो बच्चों देखते हैं, यहाँ पर बहुत से ऑप्शंस आ रहे हैं, इसमें से इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक सिलेक्ट कर लेंगे हम। तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक सिलेक्ट करने के बाद यह देखिए, ये मुझे दिखा रहा है सबसे ऊपर के बी एस मोटर्स में, नीचे बहुत सी कंपनीज आएंगी जहाँ पर अम्बाला में भी मुझे apprenticeship की सीट्स दिखाई देंगी। तो बच्चों हम एक कंपनी का किसी का भी एग्जाम्पल के लिए देख सक देख लेते हैं। तो सबसे पहले सबसे ऊपर देखते हैं, हमारे पास ये K B S Motors private limited में जैसे दिखाई हुई है। अगर मैं इसको यहाँ से देखना चाहूँ, मैं व्यू पर व्यू पर क्लिक करूँगा तो व्यू पर क्लिक करने के बाद मेरे पास दो ऑप्शन आ गए हैं। ये अगर मुझे बैक जाना है तो मैं बैक के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो ये मैं बैक हो जाऊँगा, लेकिन मुझे यहाँ पर बैक नहीं करना था, एक्चुअली सीट्स देखनी थी। तो मैं इसको दोबारा फिर ओपन करके देख लेता हूँ कि आगे इसमें कितनी सीट्स और किस तरह से दिखाई देंगी। हर एक चीज़ इसके अंदर मुझे दिखाई देगी बेसिकली। तो मैं यहाँ पर दोबारा अपनी डिटेल भर देता हूँ। मेरा अपना जैसे कोर्स हो गया इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, और इसमें लोकेशन में मैं अम्बाला भर दूँगा। तो अब मैं एक बार इसको भर के दोबारा ओपन करके दिखा देता हूँ बच्चों आपको ना। तो इन तरीक़ों से हम बिल्कुल आसानी से अपनी सीट्स देख सकते हैं आसपास की कंपनीज़ में कि कहाँ पर वैकेंट पड़ी हैं। हमें कंपनी टू कंपनी घूमने की ज़रूरत नहीं पड़ती और बिल्कुल ही मिनटों में हमें पता लग जाता है कि हमारी ट्रेड की सीट्स कहाँ पर वैकेंट हैं apprenticeship के लिए। तो बच्चों मैंने यहाँ पर अम्बाला लिख दिया है। तो ये है, देखते हैं, ये देखो सबसे ऊपर आ गया, जैसे मेरा के बी एस मोटर्स आ गया। तो इसके अंदर अगर मैं देखता हूँ तो ये मेरे को सारी डिटेल दिखाई देगी। अभी नीचे करके देखते हैं इसको कि इसमें कितनी सीट्स हैं मेरी इलेक्ट्रॉनिक की। तो हर एक चीज़ ये कोर्स नेम इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक दिखाई दे रहा है, सेक्टर दिखाई दे रहा है, ड्यूरेशन, हर एक चीज़। देखो नंबर ऑफ ओपनिंग टू दिखाई दे रही है, तो इसका मतलब यहाँ पर दो सीट्स वैकेंट हैं। तो मैं यहाँ पर दो सीट्स के लिए apply कर सकता हूँ। apply करने का ऑप्शन ऊपर आ रहा है। तो बच्चों इस तरह से हम किसी भी ट्रेड के लिए apply कर सकते हैं। तो कोर्स भी मेरे इन कॉलम्स में दिया हुआ है। अगर मैं किसी और कोर्स के लिए भी apply करना चाहूँ तो मैं अन्य किसी कोर्स के लिए apply कर सकता हूँ। अगर मैंने फीटर से आईटीआई की है तो मैं फीटर के लिए भी इसको apply कर सकता हूँ। इसके अंदर हम कॉलम के अंदर भरेंगे तो हमारी अदर्स ट्रेड के लिए भी ओपन हो जाएगी। तो बच्चों इस पोर्टल से हमें बहुत फ़ायदा है। वीडियो सुनने के लिए धन्यवाद। Thank you for listening this video.